जीवन में सफल होना चाहते हो, कुछ बढ़िया सा करना चाहते हो, तो ये वीडियो आप ही के लिए है, जिससे आपको भरपूर ज्ञान मिलेगा ताकि आप अपने जीवन में सफल हो सकें और कुछ बढ़िया सा कर सकें, जिससे इतिहास भी आपको याद रखेगा। लोग हमेशा अपनी निष्ठा को भूलकर सिर्फ प्रेरणा के बारे में सोचते हैं। उन्हें यह लगता है कि अगर कहीं से भी कुछ प्रेरणा मिल जाए तो काम करने के लिए आसानी होगी। इसे से कुछ लोग YouTube में आते हैं और प्रेरणादायक वीडियो देखने लगते हैं, जिससे कुछ समय के लिए तो आप प्रेरित हो जाते हैं, पर आपका काम करने का जज्बा आहिस्ते आहिस्ते कम हो जाता है। इसलिए आप अपने कार्य को पूर्ण रूप से फोकस करो और एक बात याद रखना कि कोई भी किसी को इतना भी प्रेरित नहीं कर सकता जितना आप खुद को प्रेरित कर सकते हैं। हम सिर्फ आपको रास्ता दिखा सकते हैं, पर आपके अंदर का जज्बा आपको ही सफल होने में मदद करता है। इसलिए आप अपने गोल के ऊपर फोकस करते रहो और जी जान लगाकर परिश्रम करो, जिससे आपको जरूर सफलता मिलेगी। तो चलिए सुनते हैं आज का मुख्य पांच फैक्ट के बारे में, जिसको आप अपने जीवन में अगर लगाते हैं तो आप जरूर अपने गोल को पाने में सफल होंगे। फैक्ट नंबर एक, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि दिन का ज्यादा समय सोने में खर्च कर देते हैं और दूसरों को यह बताते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, या फिर और कुछ बताकर सिर्फ मजे लेकर सोना जानते हैं। तो आप लोगों से मैं यह बता देना चाहता हूं कि एक कहावत है, बिना रात जागे किस्मत नहीं जागती। इसलिए सोना का समय कम करो, क्योंकि बहुत सारे सफल लोग बहुत कम समय सोते हैं। आप लोग शाहरुख खान की फिल्में तो देखते होंगे, क्या आप जानते हैं ओह कितना समय सोते हैं? शाहरुख दिन भर में सिर्फ चार से पाँच घंटा ही सोते हैं। ऐसे और भी बहुत लोग हैं जो अपने काम को ही फोकस करते हैं, ना ही सोने में ज्यादा समय देते हैं। फैक्ट नंबर दो, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कोई सा काम करने के पहले बहाना बनाते हैं। जैसा कि अगर कोई लड़का सिविल सर्विस के लिए प्रस्तुत हो रहा है तो कभी-कभी अकेडमी को जाता है और दूसरे समय पर बहाना बनाता रहता है। कभी कहता है कि तबीयत ठीक नहीं है और कभी बोलता है कि कहीं कुछ काम है। अगर किसी चीज को सच्चे दिल से पाना चाहते हो तो बहाना बनाना बंद करो और मेहनत करो ताकि जिंदगी में सफल बन सको। फैक्ट नंबर तीन, मनुष्य की एक बुरी आदत है हर काम को टाल देना, जिसके के कारण हम बहुत सारी बनी बनाई कामों को भी बिगाड़ बैठते हैं और हमें बहुत भारी हानि होती है और कभी-कभी मंजिल तक भी नहीं पहुंच सकते। इसलिए जिस दिन का काम है उसी दिन ही खत्म करना चाहिए, वरना उस काम के ऊपर से आपका प्रेरणा कम हो जाता है, जिसके कारण आप उस काम को करने में कोई रुचि नहीं रखते और आप अपने मकसद में सफल नहीं हो पाते हैं।
जैसा कि अगर कोई व्यापारी कोई व्यापार आरंभ करना चाहता है, पर यह सोचता रहता है कि कब करूंगा, इतना पैसा भी नहीं है, कोई पार्टनर मिले तब काम आरंभ करूंगा। ऐसे में समय निकल जाता है। अगर आपके पास पैसे भी नहीं हैं तो आप अपने व्यापार के बारे में हर एक तथ्य संग्रह कर सकते हैं, जिससे आपको एक ब्लूप्रिंट मिल जाएगा और आप जब अपना व्यापार आरंभ करें तो बस आगे ही बढ़ते रहेंगे और जीवन में सफल होने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। फैक्ट नंबर चार, हम में से बहुत लोग ऐसे होते हैं जो एक बार अपने कार्य में सफल न होने पर टूट जाते हैं, यानी बहुत जल्द ही हार मान लेते हैं और बोलते हैं कि मुझसे कुछ नहीं होगा। पर आप गलत होते हैं। हम अपने घर में जो बल्ब जलते हुए देख रहे हैं, उन्हें थॉमस एडिसन ने दस हजार से ज्यादा बार परीक्षा करने के बाद तैयार किया था। अगर थॉमस एडिसन ने पहली बार में हार मान जाते तो आज हम बल्ब को अपने घरों में नहीं देखते। इसलिए काम करते रहो, हार मत मानो और ज्ञान को बढ़ाते रहो। एक ना एक दिन सफलता जरूर मिलेगी। फैक्ट नंबर पाँच, आजकल के लोग कुछ ढंग का करते नहीं हैं, पर फिर भी फल को जल्द से जल्द पाना चाहते हैं। आप लोगों को यह बता देना चाहता हूं कि सफल होने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। रातों रात कोई सफल या धनी नहीं बन जाता। इसलिए आप पहले अपने ज्ञान को बढ़ाओ और सफलता अपने आप मिल जाएगी। एक कहावत है, अगर तुम पैसे के पीछे भागोगे तो आपको सफलता नहीं मिलेगी, और अगर तुम ज्ञान इकट्ठा करने के पीछे भागोगे तो सफलता तुम्हारे पीछे आएगी। अगर जिंदगी में सफल होना चाहते हो तो ऊपर दिया गए इन्हीं सभी बातों का जरूर ख्याल रखें, ताकि आप जल्द से जल्द अपने जीवन में सफल हो सकें। और आप अगर सफल होंगे तो हमें भी खुशी मिलेगी। आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताना। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना, जिससे हमें भी अच्छा।